Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। 31 जनवरी के बाद खुल जाएंगे Jharkhand में सभी स्कूल। Jharkhand के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि 31 जनवरी 2022 के बाद राज्य के सभी स्कूल खुलवा दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि स्कूलों के बंद होने से बच्चों की शिक्षा प्रभावित हो रही है। बता दें, सरकारी स्कूलों के सभी बच्चों की ऑनलाइन कक्षाएं भी नहीं हो पा रही। ऐसे में कोरोना संक्रमण की समीक्षा कर स्कूलों के खोलने की कार्रवाई की जाएगी। हालांकि स्कूलों के खोलने का अंतिम निर्णय मुख्यमंत्री की अध्यक्षता वाली राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में लिया जाएगा। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग इसे लेकर प्राधिकार को अपना प्रस्ताव देगा। शुरू में माध्यमिक व उच्च माध्यमिक कक्षाओं के लिए स्कूल खुल सकते हैं। खासकर मैट्रिक तथा इंटरमीडिएट की परीक्षाओं को लेकर इन कक्षाओं के लिए स्कूल खोलना आवश्यक बताया जा रहा है। कांग्रेस के Jharkhand प्रभारी आरपीएन सिंह के भाजपा में शामिल होने पर राजेश ठाकुर ने कही बड़ी बात। पूर्व केंद्रीय गृह राज्य मंत्री और Jharkhand के कांग्रेस प्रभारी रह चुके आरपीएन सिंह ने मंगलवार को कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया है। बता दें, वह भाजपा में शामिल हो रहे हैं। उनके इस्तीफे से Jharkhand की राजनीति का तापमान बढ़ गया है। राजनीति के गलियारों से लेकर सड़क तक इस्तीफे की ही चर्चा हो रही है। बता दें, आरपीएन सिंह ने इस्तीफा की सूचना साझा करते हुए सोशल साइट पर लिखा है, आज जब पूरा राष्ट्र गणतंत्र दिवस का उत्सव मना रहा है, मैं अपने राजनीतिक जीवन में नया अध्याय आरंभ कर रहा हूं। जय हिंद। बता दें, आरपीएन सिंह ने अपने ट्वीट में संकेत दिए हैं कि वह भाजपा में शामिल हो रहे हैं। सीआरपीएफ जवान ने बनाई थी Jharkhand के चाईबासा में थाने पर हमला की रणनीति। Jharkhand के चाईबासा में कोल्हान गवर्नमेंट स्टेट के नाम पर फर्जी बहाली का कार्यक्रम करने और बहाली का सर्टिफिकेट काटने के आरोप में गिरफ्तार सीआरपीएफ जवान अजय पांडे से पुलिस टीम ने सोमवार को काफ़ी देर तक पूछताछ की। बता दें, आईजी अभियान सह पुलिस मुख्यालय के प्रवक्ता एवी होमकर ने बताया कि अजय पांडे सीआरपीएफ का जवान है। उसने पूछताछ में बताया कि आनंद चातर ने उसे इस काम के लिए एक लाख रुपए देने की बात कही थी। प्रलोभन में आकर वह घटना को अंजाम देने में शामिल हुआ। फर्जी बहाली व पत्थरबाजी की घटना में अब तक कुल सत्रह लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। सातवीं जेपीएससी मेंस की परीक्षा स्थगित। Jharkhand में 28 जनवरी से होने वाली सातवीं से दसवीं जेपीएससी संयुक्त सिविल सेवा की मेंस परीक्षा स्थगित हो गई है। बता दें, पीटी में आरक्षण देने के बिंदु पर अपीलकर्ता द्वारा किए गए दावों की जांच की जाएगी।
Jharkhand हाई कोर्ट में सुनवाई के दौरान जेपीएससी की ओर से ये जानकारी दी गई। इस मामले की अगली सुनवाई 15 फरवरी को होगी। आपको बता दें कि जेपीएससी पीटी में आरक्षण के खिलाफ हाई कोर्ट में याचिका दायर की गई है। वहीं chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ में सातवीं से दसवीं जेपीएससी संयुक्त सिविल सेवा परीक्षा में आरक्षण देने के मामले में दायर अपील पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनवाई हुई। Ranchi में सुबह छह से रात दस बजे तक बड़े वाहनों की एंट्री पर बैन। गणतंत्र दिवस समारोह Ranchi के मोराबादी मैदान में आयोजित किया जाएगा। इसके लिए 26 जनवरी को यातायात को परिवर्तित किया गया है। इसके तहत कल सुबह शहर में बड़े वाहनों के प्रवेश को वर्जित किया गया है। बता दें, सुबह छः बजे से रात दस बजे तक नो एंट्री रहेगी। वहीं शहर के 18 स्थानों पर ड्राप गेट लगाया गया है। छोटे वाहन करमटोली चौक से जेल चौक की ओर आ जा सकेंगे। उपायुक्त आवास की ओर गणतंत्र दिवस समारोह में भाग लेने वाले पदाधिकारी, कोरोना वॉरियर्स, मीडिया तथा पासधारी वाहनों के अलावा किसी अन्य का प्रवेश पर रोक रहेगी। Jharkhand में चल रही जल जीवन मिशन योजना की होगी जांच। जल जीवन मिशन के तहत राज्य में चल रही ग्रामीण जलापूर्ति योजना की गुणवत्ता की जांच थर्ड पार्टी एजेंसी करेगी। बता दें, एजेंसी पेय जलापूर्ति योजना में उपयोग होने वाले उपकरणों, उसकी गुणवत्ता और सुरक्षा के उपाय समेत कार्य में लगे कर्मियों के मानदेय पर भी नजर रखेगी। केंद्र सरकार के जल शक्ति मंत्रालय के निर्देश पर थर्ड पार्टी एजेंसी का चयन किया जा रहा है। इसे लेकर पेयजल स्वच्छता विभाग सीडीओ के कार्यपालक अभियंता की ओर से निविदा निकाली गई है। जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर की परीक्षा में फिर बदलेगा प्रारूप। कोविड संक्रमण के कारण राज्य में इकतीस जनवरी तक विद्यालय बंद है। ऐसे में अब कोरोना के कारण मैट्रिक इंटर की परीक्षा दो के बदले एक चरण में लिए जाने पर विचार हो रहा है। बता दें, मैट्रिक इंटर समेत वर्ष 2022 की अन्य बोर्ड परीक्षाओं के प्रारूप में बदलाव हो सकता है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो और उपाध्यक्ष डॉक्टर विनोद सिंह ने सोमवार को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश कुमार शर्मा से मुलाकात की और परीक्षा की तैयारी को लेकर विचार विमर्श किया। लोहरदगा में प्रतिबंधित पान मसाला को लेकर चला छापेमारी अभियान। लोहरदगा के कुड़ू में प्रतिबंधित गुटखा बेचने तथा भंडारण को लेकर छापेमारी की गई। बता दें, ब्लॉक मोड़ से लेकर इंदिरा गांधी चौक के दुकानों में छापेमारी अभियान चलाया गया। छापेमारी में भारी मात्रा में प्रतिबंधित पान मसाला बरामद किया गया। अधिकारियों ने इसमें लगभग बासठ हजार रुपये का प्रतिबंधित पान मसाला जब्त किया है। बता दें, छापेमारी अभियान के दौरान कुड़ू के ओम भंडार, भुवनेश्वर स्टोर, सतीश स्टोर, अब्दुल सहित अन्य दुकानदारों के यहाँ जांच की गई।
धनबाद में अट्ठाईस हजार युवा बने नए मतदाता। कोरोना काल में धनबाद में युवा मतदाताओं ने मतदाता सूची में बढ़ चढ़कर नाम दर्ज कराया है। बता दें, एक जनवरी 2022 को 18 वर्ष पूर्ण करने वाले लगभग अट्ठाईस हजार युवा इस बार संक्षिप्त पुनरीक्षण अभियान में मतदाता बने। वैसे इस दौरान धनबाद जिला में मतदाता सूची में छत्तीस हजार नौ सौ तैंतालीस नए मतदाताओं का नाम जुड़ा है। वहीं राष्ट्रीय मतदाता दिवस के अवसर पर 25 जनवरी को नए खासकर युवा मतदाताओं को ऑनलाइन शपथ दिलाई जाएगी। बता दें, नवंबर 2021 में ऑनलाइन व ऑफलाइन चले मतदाता सूची पुनरीक्षण अभियान में सबसे ज़्यादा नए मतदाता सिंदरी विधानसभा क्षेत्र में बने थे। पलामू दरोगा लालजी यादव मौत मामला। पलामू जिले के नवा बाजार थाना परिसर स्थित आवास में दरोगा लालजी यादव की मौत के मामले में सीआईडी एडीजी प्रशांत सिंह ने सोमवार को पुलिस मुख्यालय को आरंभिक जांच की रिपोर्ट सौंपी है। उन्होंने प्रथम दृष्टया लालजी यादव की मौत को आत्महत्या बताया है। बता दें, आत्महत्या की वजह लालजी का तनाव में होना बताया गया है। सीआईडी एडीजी ने पूरे केस में गहन अनुसंधान की अनुशंसा की है। इसमें दरोगा के मोबाइल का सीडीआर निकालने, घटनास्थल का कॉल डंप के अलावा केस को सुलझाने के लिए वैज्ञानिक अनुसंधान सुनिश्चित कर साक्ष्य जुटाने पर बल दिया है। रक्तदाताओं को जरूरत पड़ने पर एक साल तक ब्लड बैंकों से निःशुल्क मिलेगा रक्त। यदि आप रक्तदान करते हैं तथा आपको रक्तदान से लेकर एक साल तक रक्त की जरूरत पड़ती है तो सरकारी ब्लड बैंक से आपको निःशुल्क रक्त मिल जाएगा। साथ ही स्वैच्छिक रक्तदान करने वाली संस्थाओं को भी उनके अनुरोध पर उनके द्वारा संग्रहित रक्त से अधिकतम 10% यूनिट रक्त सरकारी ब्लड बैंकों से मिलेगा। ऐसे में ये संस्थाएं जरूरत पड़ने पर किसी मरीज को रक्त उपलब्ध करा सकेंगी। बता दें, Jharkhand सरकार ने स्वैच्छिक रक्तदान को बढ़ावा देने को लेकर सोमवार को इस संबंध में आदेश जारी किया है। स्कूली बच्चों के बैंक खाते में शीघ्र जाएगा पैसा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने पीएम पोषण योजना, मिड डे मील तथा पोशाक की राशि डीबीटी के माध्यम से शीघ्र बैंक खातों में जमा करने के निर्देश उपायुक्त को दिए हैं। बता दें, उन्होंने सभी उपायुक्तों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से डीबीटी में आ रही परेशानी की समीक्षा की। जिन जिलों में बहुत बच्चों के बैंक खाते में राशि हस्तांतरित हो पा रही है, उन जिलों के उपायुक्तों को उस पर विशेष ध्यान देने तथा अपने पदाधिकारियों के साथ बैठक कर शीघ्र राशि हस्तांतरित करने को कहा। बताया गया कि कई बच्चों के अभी तक बैंक खाते तक नहीं खुल पाए हैं, इससे राशि हस्तांतरित नहीं हो पा रही। इस पर सचिव ने बैंक के पदाधिकारियों के साथ बैठक कर सभी बच्चों को बैंक खाता खोलने की दिशा में प्रयास करने पर जोर दिया है।
गढ़वा में सीआरपीएफ की टीम को उड़ाने की थी नक्सली साजिश। Jharkhand में सुरक्षा बलों ने नक्सलियों की एक बड़ी साजिश को नाकाम कर दिया है। बता दें, खबर गढ़वा जिले से है, जहां नक्सलियों ने सीआरपीएफ और जिला पुलिस के संयुक्त टीम को उड़ाने के लिए सड़क में टिफिन बम प्लांट करके रखा था। सुरक्षा बलों ने समय रहते बम को खोज निकाला और उसे डिफ्यूज कर दिया है। बता दें, भंडरिया थाना क्षेत्र के बहरा टोली गांव में नक्सलियों ने एक कच्ची सड़क में लगाया था। डिफ्यूज करने के दौरान इतनी जोरदार आवाज हुई थी कि आसपास के इलाके में दहशत फैल गई। गुमला जिले में 100% टीकाकरण के लिए लोगों को जबरदस्ती लगाई जा रही वैक्सीन। Jharkhand के गुमला जिले में कोरोना के बढ़ते प्रकोप के मद्देनजर प्रशासन आमजनों से टीका लेने की लगातार अपील कर रहा है। बता दें, इस क्रम में सघन अभियान के तहत डोर टू डोर कैंपेन चलाकर शत प्रतिशत टीकाकरण के लिए हर जरूरी प्रयास किए जा रहे हैं। वहीं टीकाकरण से गुरेज करने वाले से भी प्रशासन सख्ती से पेश आ रहा है। बता दें, गुमला जिले के चैनपुर अनुमंडल अंतर्गत डुमरी प्रखंड में टीकाकरण की रफ्तार को गति देने के लिए चैनपुर एसडीओ सह डुमरी की प्रखंड विकास पदाधिकारी प्रीति किस्कू ने खुद कमर कस ली है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.